madhyamik 2022 के कैंडिडेट बहुत बहुत स्वागत है Ramadan Tutorial में। madhyamik के मैथमेटिक्स के chapter number 2 Simple Interest पर आज मैं आपको Suggestion देने वाला हूँ। chapter नंबर 2 का Suggestion बाकी सारे Suggestion से थोड़ा डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि अब तक मैंने जितने भी Suggestion पब्लिश किए हैं उसमें मैंने आपको 1 मार्क्स और 2 मार्क्स सजेस्ट नहीं किया है, लेकिन chapter नंबर 2 से मैं 1 मार्क्स, 2 मार्क्स और 5 मार्क्स सारे क्वेश्चन सजेस्ट करने वाला हूँ। जैसे कि मैं अपने सारे सजेशंस के दौरान आपको ये भी बताता हुआ चलता हूँ कि वो क्या कॉमन मिस्टेक्स है जो मैंने बच्चों को देखा है कॉपी में गलती करते हुए, वो सारे पॉइंट्स भी मैं आपको आज बताने वाला हूँ ताकि आप अपनी कॉपीज में वो गलती ना करें। क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सजेस्ट करने के साथ साथ ऐसे क्वेश्चंस जिसमें थोड़ी ट्रिकी होती हैं, जिनके, जिसमें बच्चों को मैंने देखा है कि बस क्वेश्चन के ट्रिक की वजह से वो गलती कर बैठते हैं, मैंने उन क्वेश्चंस को भी आज के इस video में इंक्लूड किया हुआ है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, Simple Interest के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। बच्चों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि madhyamik का Suggestion फॉर द ईयर 2022 मैंने यहाँ पर पब्लिश किया हुआ है। Suggestion की Probabilty मैंने 85% बोली है, क्योंकि ये जो Suggestion है, इस chapter से जो Suggestion है, madhyamik में बहुत चांसेस होते हैं फेल हो जाने के। क्यों होता है? क्योंकि जनरली प्रीवियस ईयर्स की मैं बात करता हूँ, यहाँ पर दो क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन बुक में से और एक क्वेश्चन बुक के बाहर का आता है। हाँ, बुक के बाहर का मतलब कंसेप्ट लगभग बुक से होते हैं, लेकिन क्वेश्चन बिल्कुल ही नया क्वेश्चन आता है जिसको आप लोग शायद ही देखे हों। इसी वजह से यहाँ पर इस branch में, यानी कि जो हमारा 2, 6 और 14 अरिथमेटिक का branch है, इसमें कॉमन होने के प्रोबेबिलिटीज बड़े लो होते हैं। मैंने कोशिश की है कि इन सारी तरह के चीज़ों को जिससे क्वेश्चन को नया बनाया जा सके, उन सारी चीज़ों को आज के इस video में इंक्लूड करूं, कुछ सिमिलर क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड करता हुआ चलूं। इसीलिए Probabilty लो है और मैं, मैं आपको पहले ही बताता हुआ चलूं कि यहाँ पर आपको बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। Chapter number 2 Simple Interest पे आज का हमारा Suggestion है। चलिए हम लोग देखते हैं कि मैंने कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको इस chapter में सजेस्ट किए हैं। तो सबसे पहले मैं 1 मार्क्स में आपको कुछ एमसीक्यू के क्वेश्चन सजेस्ट करूंगा। यहाँ पर जितने मैंने क्वेश्चन लिए हैं ये सारे क्वेश्चंस लगभग बुक के क्वेश्चंस के क्लोज हैं, बट इनके या तो क्वेश्चंस में या ऑप्शंस में या नंबर्स में चेंजेस करके मैंने कुछ नए क्वेश्चंस बनाए हैं। अगर आप स्क्रीनशॉट लेके इनको प्रिपेयर करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा कि मैं एक बार पढ़ के बता दूं। पहला क्वेश्चन कहता है if the interest of P at the rate simple interest of R percent per annum is in T years is capital I then R is equals to. ऐसा ही फर्स्ट क्वेश्चन आपके बुक में है, बहुत सिमिलर है, लेकिन मैंने यहाँ पर चेंजेस किए हैं। Second number question, third number question, fourth number question में बिल्कुल मैंने ऐसी ही चीजें की हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में जब आप आएंगे तो देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5 में मैंने एक टर्म मेंशन किया है कि ये madhyamik के 2018 में ये क्वेश्चन आपके सामने आया हुआ है, तो इस क्वेश्चन को आपको जरूर प्रिपेयर करना चाहिए। साथ ही साथ मैंने एक ऐसा सिमिलर क्वेश्चन बनाया है जिसमें यहाँ पर पी एन आर बाई 25 आपको क्वेश्चन में दिया गया था, मैंने इसे पी एन आर बाई 50 करके आपको पूछा है और आपसे कहा है कि इस क्वेश्चन को, सिमिलर क्वेश्चन को सॉल्व करें। इससे आपको क्लियरिटी मिलेगी कि 1 मार्क्स के किस किस तरह टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं।
अब मैं आपको फिल इन द ब्लैंक्स में तीन क्वेश्चन दिखाना चाहूंगा। ये तीनों ही क्वेश्चन बुक के ही लिए गए हैं, तो अगर आप बुक के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर रहे हो और ऑलरेडी कंप्लीट करके रखे हो तो फिल इन द ब्लैंक्स में आपको कुछ भी बात नहीं देना है। तीन क्वेश्चंस में से देखिए 2020 में एक क्वेश्चन को दिया गया था, पूछा गया था। तो यह हमारा वन मार्क्स का सजेशन था। टू मार्क्स में मैंने बहुत कुछ एक्स्ट्रा इंक्लूड किया हुआ है, क्या है चलिए देखते हैं। अब मैं स्टार्ट करता हूँ टू मार्क्स। टू मार्क्स में जो मैंने पहला क्वेश्चन लिया है ये 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है और मैं आपको बताऊं बुक में ही एक सिमिलर क्वेश्चन प्रेजेंट है जो कि 2017 में आया था। तो जो क्वेश्चन 2017 में आया था वही सेम क्वेश्चन 2020 में आया है, बस डिफरेंस है उसके डेटा में। यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया था ये दिया गया था twenty five is to twenty eight और यहाँ पर वो दिया गया फाइव इज टू सिक्स। एक और बात नोट कीजिएगा कि ये क्वेश्चंस का जो जगह है वो भी चेंज किया गया, 2017 में इसे एमसीक्यू में पूछा गया था। तो आप एक देख सकते हैं कि वन नंबर और सिक्स नंबर सिमिलर क्वेश्चन है, बस डेटा में चेंजेस है और मार्क्स में भी चेंजेस है। क्वेश्चन नंबर टू बुक से लिया गया है, 2018 में आया हुआ है, तो इसे आप जरूर प्रिपेयर करेंगे। न केवल इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे बल्कि ये भी याद रखेंगे कि 2018 में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर का इंपॉर्टेंस आप लोगों को पता है ही, तो बिल्कुल इसे आपको ध्यान रखते हुए इसे सॉल्व करना है। इवन कि क्वेश्चन नंबर थ्री किसी भी प्रीवियस ईयर में नहीं आया हुआ है, बट इसे आप बिल्कुल इग्नोर ना करें, ये क्वेश्चन आपको जरूर सॉल्व करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर ये भी प्रीवियस ईयर में नहीं आया हुआ है, लेकिन सॉल्व जरूर करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू से रिलेटेड मैं आपको एक सजेशन बताता हुआ चलूं। ये जो दिया हुआ है थ्री, उसके बाद ब्रैकेट में थ्री बाई फोर, इसका मतलब है यह है three whole three by four, Hindi medium के लिए तीन पूर्णांक तीन बटा चार परसेंट दिया गया है। clear है? क्वेश्चन नंबर सेवन में ऐड करता हूं तो सेवन एट नाइन टेन मैंने चार एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लिए हैं, इनको थोड़ा देखिएगा। Write the number of years, मतलब कितने वक्त लगेगा, टाइम लगेगा, ये आपको निकालना है, in which amount becomes twice the principal having the same rate of simple interest of six whole one by four percent. तो अगर आपका Simple Interest का rate six whole one by four percent कर दिया जाए तो आपका कोई अमाउंट डबल होने में कितना टाइम लगेगा, आपको ये सेवन नंबर में निकालना है। ये मैंने एक्सरसाइज में से चूज किया है, लेकिन टू मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इवन कि ये हम लोगों के बुक के एक्सरसाइज में फाइव मार्क्स वाले सेक्शंस में दिए गए थे, मैंने वहां से इसे अलग करके यहाँ डाला है। मैंने नोटिस किया है कि बच्चे जनरली इस क्वेश्चन को ओवर कर, ओवरलुक कर जाते हैं क्योंकि ये फाइव मार्क्स में आता नहीं है और टू मार्क्स के लिए वो इसे ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए वो मिस कर जाते हैं, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ इंक्लूड किया है। क्वेश्चन नंबर एट जो मैंने दिया है, determine the interest of rupees two thousand, इसका आपको इंटरेस्ट निकालना है of interest at the rate of simple interest six percent per annum from first January to twenty six May two thousand five. अब इस क्वेश्चन को सजेस्ट करने के पीछे रीजन क्या है कि जब बच्चे इस क्वेश्चन को बनाते हैं तो अलग-अलग बुक में इसमें ऐसा होता है कि फर्स्ट जनवरी से लेकर ट्वेंटी सिक्स ऑफ मे तक का डेट दिया गया है, तो लास्ट डेट ट्वेंटी सिक्स ऑफ मे को काउंट नहीं किया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। याद रखिए जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आप लास्ट डे तक कैलकुलेट करेंगे, और अगर आपके लिए पॉसिबल है और आपके स्कूल के टीचर ने आपको सजेस्ट ऑलरेडी कर दिया है कि 26 यानी कि लास्ट डे को इंक्लूड मत कीजिएगा, तो फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बुक को फॉलो करेंगे तो बुक में दो जगह दो क्वेश्चंस दिए गए हैं, एक एक्सरसाइज में और एक एग्जाम्पल में, एक जगह इंक्लूड किया गया है, एक जगह इंक्लूड नहीं किया गया है, तो आप दोनों ही मेथड्स को कर सकते हैं। और अगर बोर्ड में आपके बनाए हुए इस क्वेश्चन को कोई गलत ठहराता है इंक्लूड करने और नहीं करने पर, तो आपके पास पूरा क्लेम रहेगा। इसलिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना बहुत जरूरी होगा। मैं सजेस्ट करूंगा कि सब जरूर कर, कर, अटेम्प्ट करें। क्वेश्चन नंबर 9, मैंने फिर से दो क्वेश्चंस एक्सरसाइज में से ही उठाए हुए हैं। क्वेश्चंस काफ़ी इजी है, आसानी से सॉल्व किए जा सकते हैं 2 मार्क्स के लिए। जनरली होता यह है कि ये क्वेश्चंस बुक में 5 मार्क्स वाले सेक्शंस में दिए गए हैं, तो बच्चे इसे ओवरलुक कर जाते हैं, इसलिए मैंने इसे यहाँ इंक्लूड किया है 9 और 10 नंबर। तो ये 10 क्वेश्चंस मैंने आपको सजेस्ट किए हैं जो कि 2 मार्क्स के हैं। ध्यान रखिएगा, मैंने जितने भी क्वेश्चन चूज किए हैं सब मैंने बुक से ही चूज किए हैं, क्योंकि madhyamik मैथमेटिक्स में सारे क्वेश्चन बुक से ही आते हैं। बस यहाँ पर आपको सजेशन चाहिए होगा मेरा थोड़े सजेस्ट चीज़ों को समझने में कि किस तरह से क्वेश्चंस में चेंजेस हो सकते हैं, क्या वो मिस्टेक्स है जो कॉमन मिस्टेक्स है बच्चों के, जिनको अगर आप ओवरकम कर लो तो ऑब्वियस सी बात है कि आप बहुत अच्छा स्कोर कर लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं 5 मार्क्स के क्वेश्चन में। तो मैंने यहाँ 5 मार्क्स के क्वेश्चंस को chapter नंबर 2 के एक्सरसाइज से चूज किया हुआ है। मैंने एग्जाम्पल से कोई एक क्वेश्चन नहीं चूज किया है, लेकिन एग्जाम्पल भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, तो उनको भी आपको करना चाहिए। यहाँ एक्सरसाइज में जो मैंने क्वेश्चंस को सेलेक्ट किया है उनका नंबर मैंने चेंज नहीं किया है। अगर आप यहाँ देख रहे हो कि ये 5 नंबर है, यानी कि बुक के एक्सरसाइज में ये 5 नंबर क्वेश्चन ही है। मैं क्यों नहीं करता हूँ ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि अगर मैं करूँ तो इससे मुझे कोई खास लाभ तो नहीं होगा, आपको नुकसान ये होता है कि सर्च करने में टाइम बर्बाद होता है। इस वजह से मैं जनरली प्रेफर करता हूं कि क्वेश्चन में जो बुक में जो क्वेश्चन नंबर है वो उसे एज इट इज़ रखूं, जिससे आपको टैली करने में, मार्क करने में सुविधा हो। तो अगर आप रेडी हैं तो चलिए मार्क करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 को जरूर मार्क कीजिएगा, छोटा मोटा कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 6 को मार्क कीजिएगा, 7 मार्क कीजिएगा। 7 नंबर में भी जो क्वेश्चन मैंने एग्जांपल में वहां पर आपको सजेस्ट किया था वही यहाँ पर दिया गया है। डिफरेंस है वहां 6 और 1/4% है, यहाँ 6% है, ठीक है। 2 मार्क्स में भी मैंने दिया है, यहाँ पे मैंने दिया है। क्वेश्चन नंबर 8 भी एक छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर एक प्रिंसिपल को, इंटरेस्ट को प्रिंसिपल का 3/8 बोला गया है। मैंने बस इसे इंक्लूड इसी वजह से किया है। इस क्वेश्चन को जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा। वैसे ये 5 मार्क्स के लायक नहीं है, 5 मार्क्स के लिए बहुत छोटा है, 2 मार्क्स में ये जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी मैंने इसे 5 मार्क्स में रखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 10 की जो खासियत है 1 डे 1 पैसा, तो यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा कि एक दिन का इंटरेस्ट आपको 1 पैसा की बात बोली जा रही है, तो इससे आप लोग सालाना पर एनम कैलकुलेट कीजिएगा तभी ये क्वेश्चन बनेगा। अगर किसी ने 1 पैसा के बेसिस पर इंटरेस्ट को रख दिया तो डेफिनेटली बच्चे गलती कर बैठे। मैंने कॉमन मिस्टेक्स में नोटिस की है कि जब बच्चे इस chapter के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, स्पेशली मैं पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन की बात करूँ, तो वो भूल जाते हैं कि यहाँ एक दिन का इंटरेस्ट 1 पैसा है और वो पर एनम इंटरेस्ट वन, वन पैसा के हिसाब से स्टार्ट कर देते हैं। ऑब्वियस सी बात है डेटा बहुत गलत आता है। क्वेश्चन नंबर 7 को सजेस्ट करने के पीछे वजह है कि यहाँ पर जो कैलकुलेशन दिया गया है ये नो डाउट एक बहुत ही अच्छा कैलकुलेशन है जो बच्चों को आना चाहिए। तो 30 नंबर मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में मानता हूँ इस chapter के।
इस सीरीज में मैं आपको और ये चार क्वेश्चंस बोलने वाला हूं। अगर आप चाहते हैं कि इन चारों क्वेश्चंस को मार्क करके वीडियो को स्किप कर जाए, आप कर सकते हैं, लेकिन मैं अपने कुछ सजेशंस देना चाहूंगा तो थोड़ा सुन लीजिएगा अगर आपको चाहे हो तो। क्वेश्चन नंबर 16, असलम चाचा की बात की गई है, 1 लाख रुपया दे के वो से वो रिटायर होते हैं और वो उस पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, डिपॉजिट करते हैं दो जगहों पर, जहां से उनको इतना टोटल 5400 इंटरेस्ट मिलता है। दोनों जगहों का रेट ऑफ इंटरेस्ट बताया हुआ है और इसे बोला गया सॉल्व करो। तो इस क्वेश्चन में जो टोटल कैलकुलेशन है वो थोड़ा लेंदी होता है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को सजेस्ट किया है। 17 नंबर की बात की जाए, कंपेरेटिवली बहुत आसानी से ये बनाया जा सकता है। अगर 16 जिससे बन जाता है 17 उससे जरूर बनेगा। तो 16 और 17 बिल्कुल सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन है। अगर आपने ऑलरेडी 17 प्रैक्टिस किया तो आप 16 को स्किप कर सकते हैं, और अगर 16 किया तो 17 को आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही क्वेश्चंस बिल्कुल सेम कंसेप्ट पे बेस्ड है। टोटल इंटरेस्ट आपको बता दिया गया है, इंटरेस्ट रेट बता दिया गया है और टोटल प्रिंसिपल बोला गया है, यानी जो प्रिंसिपल दो भागों में बंटता है ये आपको देखना है किस रेट, किस वैल्यू से वो बट रहे हैं। तो 16 17 मैंने इसलिए बता दिया कि बहुत सारे बच्चे होंगे जो 17 को as a suggestion already solve कर चुके होंगे, फिर वो सोच रहे होंगे कि 16 करें या नहीं करें, तो मैंने उनको बता दिया ये दोनों सिमिलर है, कोई एक करने से आपका काम बन जाएगा। अब मैं आपको 18 नंबर क्वेश्चन की तरफ लेकर चलना चाहूंगा। यहाँ पर है, a bank gives 5% simple interest per annum. In the bank Deepu Babu deposited 15,000 at the beginning of the year, then withdraws, then again deposits. तो इस क्वेश्चन में जो हो रहा है कि एक आदमी पैसा ले रहा है, मतलब कुछ पैसा डिपॉजिट कर रहा है, फिर कुछ विड्रॉ कर रहा है, फिर डिपॉजिट कर रहा है। पूरे 1 ईयर के टेन्योर के अंदर में ये जो उसके ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट है टोटल प्रिंसिपल को कैलकुलेट करने में। जनरली इस टाइप के क्वेश्चंस को आप लोगों ने नोटिस किया है कि chapter नंबर 14 में आप लोगों को मिलता है, लेकिन यहाँ पर भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, इसलिए मैं सोचा था कि ये क्वेश्चन आप लोगों को जरूर दिया जाए। तो क्वेश्चन नंबर 18 को जरूर सॉल्व कीजिएगा, पूरा सॉल्व कीजिएगा, आंसर तक पहुंचिएगा। और क्वेश्चन नंबर 19 को देने के पीछे वजह है, ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है इस chapter में। इस chapter के one of my favourite questions में ये क्वेश्चन मैं सजेस्ट करता हूँ, क्योंकि आ, मुझे लगता है कि अगर आप अरिथमेटिक सीख रहे हैं तो इस टाइप के क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बच्चों से जरूर पूछे जाने चाहिए, ये चेक करने के लिए वो कितना कंसेप्ट को समझ रहे हैं। साथ ही साथ प्रैक्टिकल लाइफ में जो अरिथमेटिक Simple Interest का जो एप्लीकेशन है वो इस क्वेश्चन में दिखता है कि किस तरह से एक आदमी बैंक से पैसा उधार लेकर एक फ्लैट अपना बना लेता है, सिर्फ उस फ्लैट को खरीदने के बाद अगर उसे फ्री छोड़ दिया जाए कि पैसा जब रिटर्न करना है करो, अगर ऐसा सिचुएशन है तो कितना इंटरेस्टिंग साउंड करता है इस तरह का क्वेश्चन। इसलिए मैंने इस क्वेश्चन नंबर 19 को यहाँ पर इंक्लूड किया है। कैलकुलेशंस भी बहुत खूबसूरती से होते हैं, बहुत ही अच्छा और थोड़ा लेंदी कैलकुलेशन है तो अच्छे से कीजिएगा। तो ये हमारे वो सजेशंस थे जो मैंने chapter नंबर 2 में Simple Interest में आप लोगों के लिए ले रखा है। I hope कि ये सारे क्वेश्चंस करने के बाद आप एक अलग लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस फील करोगे कि हाँ मैंने इस chapter को अच्छे से कंप्लीट किया है। 1 मार्क्स, 2 मार्क्स और, अ, 5 मार्क्स जो भी इस chapter से आते हैं सभी मैंने बता दिया। अब मैं एक और चीज़ आपको फाइनली लास्ट में बताता हुआ जाता हूँ। जल्द जनरली होता ही है कि ज़्यादातर बच्चे इस video को इतने देर तक देखते नहीं है, स्किप करके निकल जाते हैं। जिन्होंने स्क्रीनशॉट लेके जो निकल गए हैं उनको ये बात पता नहीं चलेगी, और यही वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप सब लोगों को जानना चाहिए।
Chapter number 2 के साथ chapter नंबर 6 और chapter नंबर 14 ये एक पेयर है, एक ग्रुप है, जिसमें 2 के साथ 6 और 14 को करना पड़ता है। madhyamik एग्जामिनेशन में आप लोगों के इस रिड्यूस सिलेबस में कहा गया है कि आप लोगों को 2 क्वेश्चन आएंगे इन 3 chapter में से और आपको बनाना होगा, 2 क्वेश्चंस आपको बनाने पड़ेंगे। पर कितने क्वेश्चंस आएंगे ये नहीं बताया गया क्योंकि सैंपल पेपर अनाउंस नहीं हुआ है। मैं यहाँ पर आपको एक बात बताता हूँ, देखिए 3 चैप्टर्स है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप ध्यान से इस chapter को कंप्लीट करते हो तो 3 chapter में से 3 क्वेश्चंस आएंगे और आपको कोई 2 अटेम्प्ट करना है, ठीक है, मतलब 3 तो एक ऑल्टरनेटिव वो आपको देंगे मिनिमम, 2 ऑल्टरनेटिव भी दे सकते हैं। तो मैं ऐसा सोच रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि वो कम से कम 3 क्वेश्चंस आपको देंगे और 2 अटेम्प्ट करना पड़ेगा। 2 में अगर आप Simple Interest को और कंपाउंड इंटरेस्ट को बना के जाते हो तो इसमें से आप 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लोगे, या कोई भी 2 chapter जिसको आपको लगता है कि जिसमें आप बहुत अच्छे हो उसको अगर आप पूरा कंप्लीट करते हो तो यहाँ पर जो 3 चैप्टर्स का क्वेश्चन है उसको आप कर पाओगे। 5 मार्क्स के 3 क्वेश्चंस में से 2 अटेम्प्ट करने पर आपको 10 मार्क्स मिलेगा। इस पूरे ब्रांच में जो मतलब ये जो 2, 6 और 14 का जो टोटल ब्रांच है वहाँ पर 21 मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में आने वाला है, जिसमें से 10 मार्क्स आपको 5 मार्क्स के क्वेश्चंस में मिलेगा, बाकी सब आपको ऑब्जेक्टिव में मिलने वाला है। Clear है? 11 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आने वाला है। इसीलिए मैंने आप लोगों को यहाँ पर इसके 1 मार्क्स और 2 मार्क्स के सजेशंस भी पब्लिश किए हैं। अगर आप 5 मार्क्स के लिए इस chapter को टारगेट करते हो तो 5 मार्क्स के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लो, लेकिन 1 और 2 तो कंफर्म करना है। बिल्कुल इसी तरह से 1 और 2 आपको बाकी दोनों का तो कंफर्म करना है। 5 मार्क्स के लिए आप जिस chapter को नहीं टारगेट करोगे उसे आप स्किप कर जाना। Clear हो गया? लेकिन अगर आपके पास इनफ टाइम है और आपके पास इनफ टाइम है उसे प्रिपेयर करने के लिए तो आप प्रिपेयर भी कर सकते हो। रिवीजन करना है तो, तो बिल्कुल रिवीजन करके जाए। I hope कि ये जो हिंट मैंने आपको दी, स्ट्रैटेजी बताई, ये स्ट्रैटेजी आपको समझ आई होगी और स्ट्रैटेजी को आप अच्छे से फॉलो करोगे। आज के इस video में मेरा यही सजेशन रहेगा आप लोगों के लिए। सजेशंस एंड कॉमन मिस्टेक्स, ये सारी चीज़ें मैंने आपको गाइड कर दी है। I hope कि ये गाइड आपके लिए अप्रोप्रिएट रहा होगा, बेनिफिशियल रहेगा। madhyamik के सजेशन में और आपको कौन सा सजेशन चाहिए आप कमेंट करके बता सकते हैं। video पसंद आया तो video को एक लाइक they सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई है जिससे इसकी ज़रूरत है तो उसे video शेयर जरूर कर दें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले video में, till then do take care.